मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों और बहनों, हमारे YouTube चैनल GYAN KA SAGAR में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कोटिपूरक कोण किसे कहते हैं। दोस्तों, इसको कई नामों से जाना जाता है, लंब पूरक कोण, अनुपूरक कोण या इसी को पूरक कोण के नाम से भी जाना जाता है। तो आइए जानते हैं कोटिपूरक कोण किसे कहते हैं। यदि दो कोणों की मापों का योग 90 अंश हो तो वे दोनों कोण परस्पर कोटिपूरक कोण कहलाते हैं। जैसे 50 अंश प्लस 40 अंश बराबर 90 अंश। यानी दोस्तों, हम कोई दो कोण लें और उनको जोड़ दें, अगर उसका माप 90 अंश आ रहा है तो वे दोनों कोण क्या हैं, परस्पर कोटिपूरक कोण हैं। अब ये नहीं है कि 50 और 40 ही होने चाहिए। देखिए 60 और 30 जोड़ेंगे तब भी 90 हो जाएगा, 45 और 45 जोड़ेंगे तब भी 90 हो जाएगा, 70 में 20 जोड़ेंगे तब भी 90 हो जाएगा। यानी दो कोणों का योग 90 अंश हो तो उन दोनों कोणों को परस्पर कोटिपूरक कोण कहते हैं। अब जैसे यहाँ पे देखिए, ये पहला चित्र मैंने बना दिया है। यहाँ देखिए एक कोण 50 अंश, एक कोण 40 अंश, ये दोनों क्या हैं, कोटिपूरक कोण हैं और इनके शीर्ष जो हैं उभयनिष्ठ हैं, यानी ये दोनों कोण क्या हैं, संलग्न कोण हैं। तो ये कोटिपूरक कोण हैं। और यहाँ दूसरा हमने चित्र बनाया है, यहाँ देखिए एक कोण 50 अंश और एक कोण 40 अंश, तो ये दोनों भी कोटिपूरक कोण हैं। इनके शीर्ष भले ही उभयनिष्ठ नहीं हैं, यानी ये आसन्न कोण नहीं हैं, लेकिन ये भी कोटिपूरक कोण हैं। तो दोस्तों, कोटिपूरक कोण होने के लिए शीर्षों का उभयनिष्ठ यानी संलग्न कोण होना आवश्यक नहीं है। तो आइए अब हम देखते हैं एक उदाहरण से कि मान लिया जाए हमें किसी कोण का कोटिपूरक कोण ज्ञात करना है तो कैसे हम निकालेंगे। जैसे यहाँ देखिए 50 का कोटिपूरक कोण 40 है और 40 का कोटिपूरक कोण 50 है। अब मान लेते हैं हमें 60 का, 60 का कोटिपूरक कोण निकालना है। कोटि पूरक, कोटिपूरक कोण, तो क्या करेंगे, 90 में से इस 60 को घटा देंगे तो बराबर क्या आएगा, 30 आएगा। और कोण की माप किसमें होती, अंश में, तो 30 अंश। यानी किसी भी कोण का कोटिपूरक कोण ज्ञात करना है तो 90 में से उसको हम घटा देंगे तो उसका कोटिपूरक कोण ज्ञात हो जाएगा। तो दोस्तों, मुझे आशा है कि मेरा ये वीडियो आपके समझ में आया होगा। यदि आपके समझ में आया है तो आप हमारे इस चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। इसी के साथ कहते हैं जय हिंद, जय भारत।